आज आप सीखने वाले हैं अंग्रेज़ी के विलोम शब्द और उनका अर्थ हिंदी में, यानी कि इंग्लिश के होंगे विलोम शब्द, इंग्लिश में क्या कहेंगे, हिंदी में उनको क्या कहेंगे, तो इंग्लिश टू इंग्लिश और उसका मीन भी होगा हिंदी में साथ में। विलोम शब्द को जान ले कि पहले अंग्रेज़ी में क्या कहेंगे, अपोजिट वर्ड्स कहते हैं। दूसरे जो शब्दों में उसको antonyms भी बोलते हैं। तो कहीं पर आप समझेंगे अपोजिट वर्ड्स है, antonyms लिखा है, तो इसका मतलब कंफ्यूज ना हो, antonyms को ही हम विलोम शब्द कहते हैं, अपोजिट वर्ड्स। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर एक्टिव। एक्टिव है, एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय, व्यस्त या तेज। ठीक है, कोई तेज़ है, कोई व्यस्त है, सक्रिय है, तो उसको हम कहेंगे निष्क्रिय हिंदी में, या कमज़ोर होना। ठीक है, लेज़ी, लेज़ी या फिर कह सकते हैं आलसी। ठीक है, आलसी। कोई एक्टिव है, कोई लेज़ी है, तो एक बंदा एक्टिव है, एक लेज़ी है। एक तो तेज़ है, ठीक है, काम करने में फुर्ती है उसमें, दूसरे में कमज़ोरी, कमज़ोरी का मीन्स कि आलस है उसमें, आलसी है वो। दूसरा है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना। कोई भी चीज़ हम स्वीकार कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर मना कर देंगे तो हम कहेंगे इनकार कर दिया, तो इनकार करना, रिफ्यूज़ कर दिया। तो एक तरफ एक्सेप्ट किया और दूसरी तरफ रिफ्यूज़ कर दिया, तो एक्सेप्ट का विलोम हो गया रिफ्यूज़। एक्सेप्ट विलोम, एक्टिव, लेज़ी। अलाइव का मतलब होता है जिंदा और डेड का मतलब होता है मृत। अलाइव, डेड। सभी यानी कि ऑल, ऑल, नन यानी कि कोई नहीं। सभी, एक तरफ तो है ऑल यानी कि सभी और इसका ऑपोजिट हो गया नन यानी कि कोई नहीं, ऑल का नन हो गया। अडल्ट, अडल्ट का मतलब होता है वयस्क और अपोजिट है इसका चाइल्ड। चाइल्ड का मतलब होता है बच्चा, अडल्ट का चाइल्ड। फिर है आंसर, आंसर का मतलब है उत्तर, आंसर उत्तर, और क्वेश्चन यानी कि प्रश्न, क्वेश्चन यानी कि प्रश्न, तो आंसर क्वेश्चन। सहमत और असहमत ऐसे बोलते हैं, तो सहमत यानी कि एग्री और नहीं है सहमत तो डिसएग्री हो गया, तो एग्री का अपोजिट हो गया डिसएग्री, एग्री डिसएग्री। नेक्स्ट है एब्सेंट यानी कि अनुपस्थित। एब्सेंट का मतलब है अनुपस्थित और प्रेजेंट यानी कि उपस्थित। एब्सेंट प्रेजेंट, उपस्थित अनुपस्थित, उपस्थित अनुपस्थित। तो एब्सेंट का प्रेजेंट बोले या प्रेजेंट का एब्सेंट बोले, दोनों ही ऑपोजिट है। ठीक है, तो असिस्ट, असिस्ट का मतलब होता है सहायता, असिस्ट का मतलब होता है सहायता, या फिर जो सहायक सहायता नहीं करता, दखल देता है, तो उसको हम बोलेंगे हिंड्रेंस या फिर इंटरफेरेंस, हिंड्रेंस या फिर इंटरफेरेंस।
नेक्स्ट है ऐड का मतलब होता है जोड़ना और घटाना यानी कि सब्ट्रैक्ट करना। ऐड, सब्ट्रैक्ट, जोड़ना, घटाना। अफ्रेड, भयभीत होना। एक तरफ तो किसी को भय लग रहा है, डर लग रहा है, और दूसरा कॉन्फिडेंट है, कॉन्फिडेंट विश्वस्त है, मतलब उसको अपने आप में पूरा विश्वास है। तो एक जो है इंटरव्यू देने के दौरान जैसे भयभीत होता है तो I am very afraid, और दूसरा कहता है I am very confident. तो अफ्रेड का हो गया कॉन्फिडेंट। आफ्टर यानी कि बाद में और बिफोर यानी कि पहले। आफ्टर यानी कि बाद में, बिफोर यानी कि पहले। एंशिएंट का मतलब होता है प्राचीन, और जो पुराना होता है ना उसको हम बोलते हैं एंशिएंट है। और आज के ज़माने का आधुनिक नया जो होता है उसको हम मॉडर्न बोलते हैं। तो एंशिएंट का हो गया ऑपोजिट मॉडर्न, प्राचीन पुराना, मॉडर्न यानी आधुनिक होना, नया होना। तर्क करते हैं, बहस करते हैं ना, तो इसको इंग्लिश में हम आर्ग्यू बोलते हैं, आर्ग्यू। और नहीं तर्क करते, ठीक है, तो हम मान जाते हैं, तो एग्री हो जाते हैं, तो मान लेना या सहमत होना। तो आर्ग्यू का ऑपोजिट हो गया एग्री, ठीक है, आर्ग्यू एग्री। अराइव यानी पहुंचना, कहीं पे पहुंचना होता है अराइव होते हैं, और प्रस्थान कर देते हैं वहाँ से तो डिपार्ट बोलते हैं उसको इंग्लिश में। अराइव का हो गया डिपार्ट यानी कि प्रस्थान कर देना, वहाँ से रवाना हो जाना। फिर है एरोगेंट, कोई एरोगेंट होता है ना, घमंडी या जिसको बहुत ज़्यादा अकड़ होती है तो उसको एरोगेंट बोलते हैं। और हम्बल होगा दूसरी तरफ, विनम्र या सीधा साधा, सीधा साधा विनम्र होगा उसको हम्बल बोलेंगे, या घमंडी होगा जिसमें ज़्यादा अकड़ होगी, घमंड ज़्यादा होगा तो एरोगेंट का होगा हम्बल। एरोगेंट का मतलब हम्बल इसका ऑपोजिट है, ठीक है। फिर है एसेंट, ऊपर चढ़ान जो होती है ना एसेंट यानी कि चढ़ना, और उतरना हो जाता है डिसेंट। एसेंट इस तरीके से ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ होगा तो उतरना डिसेंट, तो चढ़ना उतरना एसेंट डिसेंट। नेक्स्ट है अटैक यानी कि आक्रमण करना, अटैक करते हैं आक्रमण करना। और डिफेंड यानी कि बचाव करना, डिफेंड यानी कि बचाव करना, अटैक मतलब आक्रमण करना, डिफेंड यानी कि बचाव करना। अवेक का ऑपोजिट हो गया एस्लीप, अवेक का एस्लीप। अवेक का मतलब होता है जागा हुआ और एस्लीप का मतलब होता है सोया हुआ। एस्लीप सोया हुआ और जाग गया है तो अवेक हो गया, तो अवेक का सोया हुआ हो गया एस्लीप, तो अवेक का एस्लीप। बैड यानी कि एक तरफ कोई बैड है बुरा है, दूसरी तरफ गुड है अच्छा है, बैड का गुड हो गया। एक तरफ सुंदर है ब्यूटीफुल है कोई और दूसरी तरफ कुरूप या बदसूरत है अगली है, तो ब्यूटीफुल का हो गया अगली। बिफोर यानी कि पहले, आफ्टर यानी कि बाद में, बिफोर यानी कि पहले, आफ्टर यानी कि बाद में। बेटर का मतलब होता है अच्छा, बेटर नहीं है खराब है तो उसको बोलेंगे वॉर्स, वॉर्स बदतर या खराब, अच्छा यानी कि बेटर। बिग यानी कि बड़ा और बिग नहीं है दूसरी तरफ स्मॉल है लिटिल है यानी कि छोटा, बिग का स्मॉल या लिटिल। बीटर होता है खट्टा और स्वीट होगा मीठा, ठीक है, खट्टा मीठा बिटर स्वीट।
नेक्स्ट है ब्लैक। ब्लैक का मतलब होता है काला, ब्लैक का मतलब होता है काला और वाइट का मतलब है सफ़ेद, वाइट सफ़ेद। ब्लंट, ब्लंट का मतलब होता है भौतरा, मोटा या बिना धार का, जिसमें धार नहीं होती। और एक होता है शार्प, यानी कि तेज़ या प्रखर या पैना, तेज़ प्रखर या पैना, भौतरा मोटा बिना धार का ब्लंट का अपोजिट होगा sharp, blunt sharp. Bold, bold होता है कोई व्यक्ति काम करने में साहसी निर्भीक होता है, जिसको किसी का डर नहीं है, बोल्ड। और एक होता है डरपोक, जो सभी से डरता है, टिमिड बोलेंगे उसको। बोल्ड का हो जाएगा टिमिड। बहादुर होता है, वीर होता है, उसको इंग्लिश में हम ब्रेव कहते हैं। दूसरा होगा कायर, जिसे कि डरपोक कह सकते हैं या बुजदिल कह सकते हैं। कावार्ड, कावार्ड, ब्रेव का कावार्ड, कायर जो होता है इसको कावार्ड बोलते हैं। ब्रीफ का मतलब होता है छोटा या संक्षिप्त होता है ना, ब्रीफ छोटा है और एक बड़ा हो गया यानी अधिक लंबा, अधिक या लंबा हो गया तो लॉन्ग हो गया, ब्रीफ का लॉन्ग हो गया, ठीक है। फिर है चमकदार या तेज़ होता है, उसको इंग्लिश में हम ब्राइट बोलते हैं। कोई चमकदार है, तेज़ है, और कोई चीज़ हो सकती है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट है, ये तो चमकदार है, और दूसरी तरफ हम कहते हैं कि नहीं ये तो डल है, फीका फीका सा है, तो फीका डल, ठीक है। और सुस्त भी बोल सकते हैं डल को, कोई सुस्त है ना उसको भी हम डल बोलेंगे। फिर है बिज़ी, बिज़ी का मतलब होता है व्यस्त, बिज़ी का मतलब होता है व्यस्त। और जो बेकार है, खाली है, ऐसे ही आइडल, बेकार, ठीक है, आइडल बोलेंगे उसको। बिज़ी होगा एक तो, और दूसरा बेकार खाली ही बैठा है तो आइडल बेकार। बाय मतलब होता है खरीदना, और खरीदने का ऑपोजिट हो गया सेल करना, यानी कि बेचना, बाय का सेल हो गया, खरीदना बेचना। नेक्स्ट है कॉशियस। कॉशियस का मतलब होता है सावधान। कई बार आप बोर्ड वगैरह पे लिखे हुआ लिख कई बार आप बोर्ड वगैरह पे लिखा हुआ देखते हैं कि सावधान रहें, बी कॉशियस। और दूसरा होता है लापरवाह, केयरलेस होता है, केयरलेस। एक तो होता है कॉशियस और सावधान रहता है, और एक लापरवाह होता है, हर जगह लापरवाही जो करता है, केयरलेस। एक होता है सस्ता, कहेंगे ये चीज़ जो है ये बहुत सस्ती है, चीप है, लेकिन महंगी होगी तो एक्सपेंसिव होगी, महंगी होगी तो एक्सपेंसिव, तो चीप का ऑपोजिट हो गया एक्सपेंसिव। फिर है क्लेवर। क्लेवर होता है कोई चालाक होता है, ठीक है, चालाक। और एक होगा स्टूपिड, यानी कि मूर्ख होगा जो। क्लेवर यानी चालाक, क्लेवर का मतलब चालाक और स्टूपिड का मतलब है मूर्ख। कैच का मतलब है पकड़ना, कैच का मतलब है पकड़ना और मिस कर देना, किसी को मिस कर दिया यानी ट्रेन को पकड़ लिया तो कैच कर लिया, उसको छोड़ दिया तो मिस हो गई वो ट्रेन।
क्राई का मतलब होता है रोना, क्राई मीन्स की रोना। दूसरी तरफ है लाफ, क्राई का लाफ हो गया, हंसना रोना, रोना हंसना, तो क्राई लाफ। क्लाउडी होता है ना, धुंधला, बादल आए हुए होते हैं, उस तरीके से बोलते हैं ना क्लाउडी है। और नहीं ये तो बिल्कुल साफ है, क्लियर है, ठीक है। धुंधला होगा तो क्लाउडी बोलेंगे और एकदम क्लियर है जो बादल है तो हम साफ कहते हैं, इस तरीके से। फिर है क्रूअल, क्रूअल का मतलब है निर्दयी, ठीक है। और ह्यूमन का मतलब है इंसानियत जिसमें होती है ना ह्यूमन, तो क्रूअल का हो गया ह्यूमन। फिर है क्लीन, एक तरफ क्लीन है दूसरी तरफ गंदा है, एक तरफ साफ है दूसरी तरफ गंदा मैला है, डर्टी है, तो क्लीन का डर्टी हो गया, साफ का गंदा हो गया। क्लोज का मतलब होता है बंद करना, बंद करना होता है, और ओपन होता है खोलना, बंद करने का हो गया खोलना, ओपन। फिर है कोल्ड, ठंडा है, दूसरी तरफ गर्म है यानी कि हॉट है, तो क्लोज का हो गया ऑपोजिट हॉट। कॉम्प्लेक्स होता है बहुत ज़्यादा, कोई क्वेश्चन भी हो सकता है, ठीक है, वो बड़ा जटिल है और पेचीदा है, कॉम्प्लेक्स है ये तो। और एक होता है इजी, सिंपल जिसे बोलते हैं सरल, तो कॉम्प्लेक्स का ऑपोजिट होगा सिंपल यानी कि सरल, कॉम्प्लेक्स सिंपल। फिर है कॉम्प्लीमेंट, किसी को कॉम्प्लीमेंट देते हैं ना उसकी प्रशंसा करते हैं, और दूसरी तरफ हम प्रशंसा ना करके उसकी इंसल्ट कर दें, तो इंसल्ट यानी कि अपमान। एक तरफ कॉम्प्लीमेंट, दूसरी तरफ इंसल्ट, एक तरफ तो हमने प्रशंसा कर दी किसी की और दूसरी तरफ किसी का अपमान कर दिया। कूल का मतलब होता है ठंडा और वार्म का मतलब होता है गर्म या फिर गुनगुना होता है ना, उसको भी हम वार्म बोलते हैं, और कूल को ठंडा। क्रेजी का मतलब होता है सनकी या झक्की जो होता है, ठीक है, क्रेजी। और सेन का मतलब होता है समझदार, जो अपना विवेक से अपना काम करता है, तो क्रेजी का सेन। नेक्स्ट है क्रुक्ड, क्रुक्ड जो होता है ना कुटिल या धूर्त होता है, और एक होता है सीधा साधा ईमानदार सा, स्ट्रेट बोलेंगे, क्रुक्ड का स्ट्रेट। फिर है क्रूअल, कठोर हो गया या क्रूर हो गया, और एक तरफ होता है दयालु, जिसको हम काइंड बोलते हैं, दयालु या उदार है, ठीक है। और क्रूअल हो गया, निर्दयी हो गया, कठोर हो गया, क्रूर हो गया, तो वो क्रूअल है। दूसरी तरफ जिसमें दया है, उदारता है, तो वो काइंड हो गया, क्रूअल का काइंड हो गया। डार्क होता है अंधेरा, ठीक है, अंधेरे को हम डार्क कहते हैं। और लाइट का मतलब है प्रकाश, तो अंधेरा का हो गया प्रकाश। और लाइट का मतलब सरल भी होता है, हल्का भी होता है, तो मीन तो अलग अलग होते हैं, लेकिन डार्क का आप ले लें, अंधेरा का प्रकाश यानी डार्क का लाइट। दिन का रात हो गया, डे का दिन हो गया, ठीक है, डे का दिन हो गया, नाइट का रात हो गया, मीनिंग हो गया। तो डे का हो गया नाइट, डे का मतलब दिन और नाइट का मतलब रात, तो दिन का रात। डिक्रीज का मतलब कम होना, जब घटता है ना कुछ भी तो हम डिक्रीज होना कहते हैं कि इसके मूल्य जो है डिक्रीज हो गए, इसकी जो कीमत है। और बढ़ गई है तो इंक्रीज हो गई यानी कि वृद्धि हो गई है, बढ़ गए हैं। डिक्रीज यानी घट गए हैं, तो डिक्रीज का इंक्रीज हो गया, घट, घटना और बढ़ना ऐसा होता है ना, तो डिक्रीज घटना, इंक्रीज बढ़ना।
डीप का मतलब होता है गहन या गहरी, तो मैंने इसकी बड़ी डीप स्टडी की है, गहन अध्ययन किया है, गहरी स्टडी की है। और शैलो का मतलब होता है कम गहरा, ओछा या छिछला। मीन्स कि शैलो डीप का मतलब कोई बर्तन हो सकता है, ये तो डीप है, गहरा है। और शैलो का मतलब इस तरीके से दो जो तश्तरी होती है ना वो शैलो है, यानी कि कम गहरी है। और इसमें ले सकते हैं आप पॉट है ना वो, तो इस तरीके से डीप का शैलो हो गया। डल का मतलब होता है मंद होना, ठीक है। और ब्राइट का मतलब होता है चमकदार होना। वही डल का मतलब ऐसा आ, मतलब बिल्कुल मंद है या फिर डलनेस है जिसमें कोई ब्राइटनेस ना हो। डेंजर का मतलब होता है खतरा, डेंजर का मतलब खतरा, डेंजर का मतलब खतरा। और सिक्योरिटी होती है सुरक्षा, सिक्योरिटी सुरक्षा। डॉटर मतलब कि बेटी, और यहाँ पर हो गया सन यानी कि बेटा। डिफीट यानी कि हार, और विक्ट्री जीत हो जाती है तो विक्ट्री बोलते हैं, हार हो जाती है तो डिफीट बोल देते हैं, और जीत हो गई तो विक्ट्री। फिर है डिफेंस करना, यानी कि अपना हम डिफेंस कर रहे हैं, हमने डिफेंस में उसको मारा है तो डिफेंस का मतलब बचाव। और दूसरी तरफ उन्होंने अटैक कर दिया, एक ने डिफेंस किया, दूसरे ने अटैक कर दिया तो हमला कर दिया, तो बचाव का हमला हो गया, डिफेंस का अटैक हो गया। डेंजरस, डेंजरस का मतलब है खतरनाक, और सेफ का मतलब है सुरक्षित, सेफ का मतलब है सुरक्षित। डेथ मृत्यु और बर्थ जन्म। डिमांड का मतलब है मांग और सप्लाई का मतलब है पूर्ति। एक तरफ मांग है, दूसरी तरफ पूर्ति है, तो एक तरफ डिमांड है, दूसरी तरफ सप्लाई है। डिस्ट्रॉय का मतलब है नष्ट करना, विनाश करना। दूसरा होता है जहाँ पर डिस्ट्रॉय नहीं करते, बनाते हैं, बिल्ड करते हैं, क्रिएट करते हैं, तो निर्माण कर, निर्माण करना या फिर सृजन करना। डिस्ट्रॉय का क्रिएट करना या बिल्ड करना। एक तरफ है डिवाइड करना, विभाजन करना या बांटना, दूसरी तरफ है यूनाइट यानी कि मिलाना, संयुक्त करना, ठीक है। विभाजन करना, डिवाइड करना, यूनाइट का मतलब है संयुक्त करना या मिलाना। डाउन का मतलब हो गया नीचे और अप यानी कि ऊपर, डाउन का मतलब नीचे। ड्रंक का मतलब पिया हुआ और सोबर का मतलब संयमी या समझदार। ड्रंक पिया हुआ या मदहोश जो होता है, और सोबर का मतलब है संयमी या समझदार। फिर है अर्ली, अर्ली का मतलब होता है जल्दी और लेट का मतलब होता है देर, जल्दी, देर, अर्ली, लेट। एनिमी का मतलब है शत्रु और फ्रेंड है अगर आपका कोई तो उसको हम कहेंगे दोस्त। एंजॉय करना मज़ा करना और हेट करना नफ़रत करना। एंजॉय का हेट। एवरीथिंग का मतलब है सब कुछ और नथिंग का मतलब है कुछ भी नहीं। एग्जैक्टली, सटीक, क्या बोलेंगे इसको, सटीक बोले इसको, सटीक है, ठीक है, एग्जैक्टली। और अप्रॉक्सीमेटली मतलब अंदाजन, करीब करीब या लगभग इतना ही है अप्रॉक्सीमेटली। और एग्जैक्टली बिल्कुल ठीक ठाक, एग्जैक्ट नंबर, सटीक नंबर बता देते हैं तो इतना ही है, सटीक है ये नंबर। और अप्रॉक्सीमेटली अंदाजन इतना है या लगभग इतना है, इस तरीके से हम बोलते हैं। फिर एंटर का मतलब है अंदर और लीव का मतलब है छोड़ना। एंटर का मतलब होता है अंदर और लीव का मतलब है छोड़ना। इजी यानी कि आसान और डिफ़िकल्ट का मतलब है मुश्किल। इजी यानी कि आसान और डिफ़िकल्ट यानी कि मुश्किल। एंड का मतलब है अंत और बिगिन का मतलब है शुरू या प्रारंभ या आरंभ होना, बिगिन होना। और छोर, तो एंड का हो गया बिगिन, अंत होना और दूसरी तरफ शुरुआत हो रही है, बिगिन हो रहा है। तो इवन, इवन का मतलब है सम या बराबर, यहाँ पर ऑड आ जाएगा, विषम या बेजोड़। तो सम का विषम होता है ना, तो इवन का ऑड हो गया। इवनिंग का मॉर्निंग हो गया, इवनिंग यानी शाम और मॉर्निंग का सुबह। एक्सपेंड का मतलब है विस्तार करना और कॉन्ट्रैक्ट होना, सिकुड़ना। एक तरफ तो विस्तार हो रहा है, एक तरफ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, सिकुड़ना। फेल होना और पास होना, ठीक है, असफल होना, सफल होना, फेल पास। फैट, एक तरफ तो मोटा है, फैट है, दूसरी तरफ स्किनी है यानी कि पतला, मोटा का पतला हो गया, मोटा पतला, फैट स्किनी। फिर है फिक्शन यानी कि कल्पना और कथा जो होती है। फैक्ट होता है वास्तविक या जो तथ्य है, तो फिक्शन का फैक्ट होगा, कल्पना यहाँ पर कथा, वास्तविक यानी कि जो तथ्य हो जिसमें फैक्ट हो, तो फिक्शन का फैक्ट हो गया। फ्लोट यानी कि तैरना, और जब डूब डूब जाना होता है तो सिंक बोलेंगे उसको, डूबना। फ्लोट का सिंक हो गया। फॉलो का मतलब है अनुकरण करना, किसी को उसी के अनुसार चलना, तो फॉलो करना। और दूसरे का है लीड यानी कि नेतृत्व करना, अनुकरण करना, फॉलो करना, लीड यानी कि नेतृत्व करना। फिर है फुलिश यानी कि बेवकूफ़ी, वाइज का मतलब है समझदारी, फॉरगिव का मतलब है क्षमा करना, ब्लेम का मतलब है दोषी ठहराना, जिसको हम क्षमा ही ना करें, तो फॉरगिव का हो गया ब्लेम यानी कि दोषी ठहराना। फिर है फ्रीज, फ्रीज का मतलब होता है जमना, ठीक है, जमाना, जमना। बॉईल का मतलब होता है उबालना, बॉईल, फ्रीज। फिर है फुल यानी कि भरा और एम्पटी यानी कि खाली, फुल एम्पटी का मतलब खाली। जनरस है, उदार है, दूसरी तरफ स्टिंजी, स्टिंजी का मतलब हो गया कंजूस, स्टिंजी। जेंटल है, सौम्य सुशील है, दूसरी तरफ रफ है मतलब कि कठोर है, अशिष्ट है, कठोर और अशिष्ट है, जेंटल का रफ। एक तरफ विशाल बहुत बड़ा है यानी कि जायंट है, दूसरी तरफ बोना या नाटा ड्वार्फ है, ठीक है, ड्वार्फ बोलेंगे इसको, ड्वार्फ, जायंट का ड्वार्फ, यानी इधर बड़ा विशाल है, बहुत है, बहुत बड़ा है, विशाल है, और इधर बोना या नाटा है, ड्वार्फ है। फिर है गिव, गिव का मतलब देना हो गया और लेना यानी कि रिसीव करना, गिव रिसीव।
ग्लूमी का मतलब है उदास या दुखी, और दूसरी तरफ क्या है, आनंदित है, हर्षित है, तो चीरफुल है। ग्लूमी का चीरफुल हो गया, चीरफुल आनंदित है, जिसको खुशी है। ग्रीफ का है दुख या रंज, जॉय का है खुशी या आनंद। ग्रीफ, जॉय, दुख और खुशी, ग्रीफ, जॉय। गिल्टी है कसूरवार, जो कोई जिसने किसी ने दोष किया हो तो कसूरवार को बोलेंगे गिल्टी, और जो बेकसूर है, सीधा साधा मासूम है, उसको बोलेंगे इनोसेंट। गिल्टी का हो गया इनोसेंट। इनोसेंट का मतलब बेकसूर, सीधा साधा या मासूम, और गिल्टी का मतलब है कसूरवार या दोषी। हार्ड है कोई चीज़ और एक चीज़ है सॉफ्ट यानी कि नरम है, तो हार्ड का हो गया सॉफ्ट। हेवन यानी कि स्वर्ग जो होता है ना उसको हेवन बोलते हैं, और नर्क जो होगा उसको हेल बोलेंगे, तो हेवन का ऑपोजिट हो गया हेल। हैवी का मतलब है भारी, और लाइट जो होगा हल्का, मतलब ठीक है, लाइट वो जलाने वाली लाइट नहीं, हल्के को भी हम लाइट बोलते हैं। हाई का मतलब होता है ऊंचा, और नीचा होगा ना तो लो बोलेंगे। हाई का लो, नीचा, ऊंचा नीचा। हायर मजदूरी पर रखते हैं किसी को, और फायर मजदूरी से निकाल देते हैं, तो हायर का फायर हो गया। हायर करते हैं ना, गाड़ी हायर करते हैं उस तरीके से, मजदूरी पे ही तो रखते हैं, किराए पे। और फायर का मजदूरी से निकाल देना, किसी को किसी की जॉब से निकाल देना, फायर कर दिया। ह्यूज का मतलब होता है विशाल, बड़ा, बहुत बड़ा, ह्यूज का मतलब। टाइनी का मतलब होता है बहुत छोटा, तो ह्यूज का टाइनी हो गया। हंगरी यानी कि कोई भूखा है और भरपेट है तो उसको फुल कहेंगे। आइडल है ना, बेकार या निष्क्रिय है, जो एक्टिव है, जो चुस्त या सक्रिय है। एक तो खाली बेकार निठल्ला बैठा है और एक एक्टिव है, सक्रिय है। फिर है इनका अंदर आउट का बाहर, इनका अंदर आउट का बाहर। इंक्लूड का मतलब है शामिल करना और छोड़ देना तो एक्सक्लूड बोलेंगे। इंक्लूड का एक्सक्लूड, एक्सक्लूड छोड़ देना, इंक्लूड शामिल करना। इंडिविजुअल है व्यक्ति अलग अलग, मतलब व्यक्तिगत रूप से होता है ना जो इंडिविजुअल है अलग अलग रूप से, और एक ग्रुप में होता है, समूह या झुंड में होता है, तो इंडिविजुअल व्यक्तिगत रूप से होता है, अकेला होता है, अलग अलग जो होते हैं इंडिविजुअली अपना काम करते हैं अलग अलग, और एक ग्रुप में करते हैं, समूह में करते हैं, झुंड में करते हैं, तो इंडिविजुअल को हो गया ग्रुप में, तो इंडिविजुअल का अपोजिट हो गया ग्रुप। इनोसेंट बताया अभी, बेकसूर, ठीक है। फिर है इनसाइड, इनसाइड का मतलब है भीतर या अंदर होना, आउटसाइड का मतलब है बाहर। जॉय का मतलब खुशी हो गया, और उदासी है तो सैडनेस बोलेंगे। जॉय का खुशी और सैडनेस उदासी। एक है काइंड और दूसरा है क्रूअल, क्रू क्रूर बोलेंगे, और काइंड को दयालु। नॉलेज यानी कि ज्ञान है, अज्ञान है तो इग्नोरेंस बोलेंगे, इग्नोरेंस, ठीक है, अज्ञान।
फिर है लैक यानी कि कमी होना किसी भी चीज़ की, और भरपूर होता है, प्रचुर मात्रा में होता है तो बोलते हैं एबंडेंस या फिर प्लेंटी, एबंडेंस या फिर प्लेंटी। फिर है लेडी, लेडी का मतलब है महिला, भद्र महिला या महिला, और जेंटलमैन का मतलब है पुरुष या भद्र पुरुष, तो महिला पुरुष इस तरीके से बोल सकते हैं, तो लेडी का जेंटलमैन। लैंड यानी कि ज़मीन होता है, ज़मीन का स्काई हो गया आसमान, ठीक है, उल्टा इसका अपोजिट। फिर है लैंड यानी कि उतरना, लैंड करते हैं ना, टेक ऑफ करते हैं उड़ना, जैसे कि प्लेन करता है। लैंड का मतलब उतरना और टेक ऑफ का मतलब उड़ना। फिर है लार्ज, लार्ज का मतलब है बड़ा और छोटा हो गया स्मॉल। लास्ट का मतलब है आखिरी, लास्ट नंबर है मेरा, पहला नंबर है फर्स्ट, तो लास्ट का हो गया फर्स्ट। लेट का मतलब होता है देर, अगर जल्दी होगा तो अर्ली होगा, तो लेट यानी कि देर और अर्ली यानी कि जल्दी। लाफ का मतलब है हंसना, दूसरी तरफ है क्राई यानी कि रोना, हंसना रोना। लेजी का मतलब हो गया सुस्त या आलसी, वही हो गया एक्टिव या बिजी, ठीक है, लेजी बोल सकते हैं, एक्टिव बोल सकते हैं, बिजी बोल सकते हैं। तो लेजी का हो गया एक्टिव या लेजी का हो गया बिजी। बिजी रहता है जो चुस्त यानी जो व्यस्त रहता है, और एक्टिव होगा चुस्त होगा, जो सुस्त होगा या आलसी होगा लेजी है। लर्न मतलब सीखना और टीच का मतलब सिखाना। लीव का मतलब होता है छोड़ना या फिर विदा होना, लीव, ठीक है, लीव ले रहे हैं ना कोई, भाई अभी तो मैं लीव लेता हूँ, यहाँ से चलता हूँ। सो छोड़ना हो गया और विदा होना हो गया। अराइव या एंटर करना, आना, अराइव, पहुँचना, अराइव, प्रवेश करना, एंटर करना। तो लीव का अराइव या एंटर जो भी सही लगे आपको, दोनों में से कोई सा भी बोले सही है। फिर है लेफ्ट का उल्टा हो गया और राइट का मतलब सीधा। लेंड का मतलब है उधार देना और बोरो मतलब कि उधार लेना, किसी से बोरो किया ना, उधार लिया, और किसी को लैंड लैंड दिया यानी कि उधार दिया, उधार देना लैंड और उधार लेना बोरो। लेस का मतलब होता है कम और मोर का मतलब होता है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, अधिक। लेट का मतलब है जाने देना या फिर अनुमति देना। फॉरबिड का मतलब होता है मना करना या फिर रोकना। लेट का मतलब जाने देना, जो भी जहाँ जाना चाहता है, जो भी करना चाहता है। लाई का मतलब है झूठ और ट्रुथ का मतलब है सच, तो लाई का हो गया ट्रुथ। लाई होता है एक लेटना, आराम करना, तो सेम स्पेलिंग है लेकिन मतलब अलग अलग है। तो लेटना हो जाता है लाई, अगर कोई लेटा हुआ है लाई डाउन बोलते हैं ना, आराम करना लाई। स्टैंड का मतलब है खड़ा होना, तो लाई का स्टैंड हो गया। लाइफ का मतलब है ज़िंदगी और डेथ का मतलब है मौत। लाइट का मतलब है प्रकाश और डार्क है अंधेरा, या फिर आ, लाइट का होता है हल्का भी होता है और हैवी मतलब भारी, तो दोनों तरीके से अलग अलग सिचुएशन में इनका यूज़ होता है। हल्का भारी होता है, एक प्रकाश अंधेरा होता है।
फिर है लाइक का मतलब है पसंद करना, कोई चीज़ आपको पसंद है या फिर आप किसी को पसंद करते हैं। और डिसलाइक करना नापसंद करना, या फिर लाइक का मतलब पसंद करना और नफरत करते हैं तो हेट भी कह सकते हैं। लाइकली का मतलब होता है संभव, लाइकली, और अनलाइकली है असंभव। लाइकली अनलाइकली मतलब असंभव। लिक्विड का मतलब होता है तरल या फिर द्रव्य, जैसे कि पानी होता है। सॉलिड का मतलब ठोस या सख्त, ठोस और सख्त। लिटिल का मतलब थोड़ा या फिर नन्ना। बिग का मतलब होता है बड़ा और लार्ज का मतलब होता है बड़ा, तो बिग का मतलब ज़्यादा या बड़ा, जो भी, ठीक है, दोनों का सही है। बिग का मतलब बड़ा, लार्ज का मतलब बड़ा या ज़्यादा। लाइव का मतलब होता है जीना, डाई का मतलब होता है मरना, तो लाइव डाई। लोनली का मतलब होता है अकेला, और एक होता है क्राउडेड मतलब भीड़ भाड़ या भरा हुआ होता है ना, लोनली अकेला और क्राउडेड। लोनली हाउस है और ये क्राउडेड हाउस है, मतलब भीड़ भाड़ वाली जगह पे है। लॉन्ग का मतलब हो गया लंबा और शॉर्ट का मतलब हो गया नाटा या छोटा। लूज का मतलब हो गया ढीला। टाइट का मतलब होता है सख्त कर देना, मतलब उसको टाइट कर देना। एक तो लूज हो गया, किसी ने लूज बांधा है, किसी को बेल्ट हो गया, और एक टाइट बांधा है, ठीक है। लूज, लूज का मतलब है खोना या हारना, खोना हारना। अगर जीत हो जाती है और पा लेते हैं तो फाइंड या विन कह देंगे। फिर है लूज़र, असफल व्यक्ति होता है ना उसको लूज़र बोलते हैं, और जो सफल व्यक्ति होता है जो जीत जाता है उसको विनर बोलते हैं। एक होता है लॉस्ट, लॉस्ट का मतलब हो गया खोना, लॉस्ट का मतलब खोना। फाउंड का मतलब होता है पाना, या जो आपने पाया ना, खोजा, फाउंड किया। फिर है लाउड, लाउड का मतलब ऊंचे स्वर से या तीव्र मतलब तेज स्वर से। एक होता है क्वाइट मतलब निशब्द या शांत होता है ना, जो उसको बोलते हैं क्वाइट। लाउड का क्वाइट हो गया। लव का मतलब है प्यार, हेट का मतलब है नफरत या घृणा। लवली का मतलब है प्यारा, लवली का मतलब प्यारा, और डरावना जो भद्दा होता है ना उसको बोलेंगे टेरिबल, बहुत ज़्यादा टेरिबल है, डरावना या भद्दा व्यक्ति बोल सकते हैं। लो का मतलब नीचा, हाई का मतलब ऊंचा। लोअर का मतलब कम करना और रेज का मतलब बढ़ाना, इसकी रेट जो है वो लोअर कर दी है, रेज मतलब बढ़ा दी है। मेजर, मेजर का मतलब होता है बालिग और माइनर का मतलब होता है नाबालिग या फिर मामूली, ठीक है। फिर है मेल, मेल का मतलब पुरुष और फीमेल का मतलब है महिला। मैन, मैन का मतलब आदमी और विमेन का मतलब है औरत। मैनी मतलब कई या अनेक, कई या अनेक, मैनी। फ्यू या सम होगा उसको हम बोलेंगे कुछ या कम, दो चार जो होंगे फ्यू सम, कुछ या कम या दो चार। मैरिज का मतलब शादी और डिवोर्स का मतलब तलाक। मैरिड का मतलब शादीशुदा और डिवोर्स्ड का मतलब तलाकशुदा, अकेला, कुंवारा, सिंगल भी बोल सकते हैं ना। मैरी का मतलब है शादी करना और डिवोर्स का मतलब है तलाक देना। तो इस तरीके से अलग-अलग परिस्थिति में इनका यूज़ किया गया है। मार्वलस का मतलब है शानदार, अद्भुत, और ख़राब या भयानक है तो टेरिबल है, कितना ख़राब और भयानक और कितना भद्दा है, टेरिबल।
फिर है मास्टर। मास्टर का मतलब होता है मालिक और सर्वेंट का मतलब होता है नौकर। मेच्योर होता है परिपक्व, पूर्ण विकसित होगा और इमेच्योर होगा अपरिपक्व या अविकसित। मैक्सिमम होगा अधिकतम और मिनिमम न्यूनतम या कम से कम। फिर है मीन। मीन कितना कंजूस है, मीन है। जेनरस का मतलब है उदार। मेल्ट का मतलब होता है पिघलना और फ्रीज का मतलब होता है जमना। मैन यानी एक से ज़्यादा आदमी, ई है ना इसलिए, और विमेन हो गया एक से ज़्यादा औरतें, तो ये ए नहीं लगा है, ए लगा होता है तो उसका मतलब एक है। मेंड का मतलब है सुधारना, मरम्मत करना, जैसे जूते वगैरह सुधार सुधरवाते हैं ना उस तरीके से मेंड करवाते हैं। ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना। मैस हो जाना, गंदा हो जाना, गड़बड़, अव्यवस्थित हो जाना, तो और उसको हम सही ऑर्डर में लगाते हैं तो सुव्यवस्था बोलते हैं, या व्यवस्थित तरीके से मैंने ऑर्डर में इसको लगा दिया है। तो मैस का होगा ऑर्डर में, मैस का होगा ऑर्डर। फिर है मिडनाइट। मिडनाइट यानी कि मध्य रात्रि और नून का मतलब है दोपहर। मिनिमम, मिनिमम का मतलब न्यूनतम, मैक्सिमम तो वही है सेम, तो आप चाहे उल्टा लिखें या किसी तरीके से भी आप कह सकते हैं। माइनर वही सेम मेजर हो गया। मिस का है छूट जाना या असफल होना, मिस होना, और कैच कर लेते हैं तो हम पकड़ लेते हैं। मिस हो गई ट्रेन तो बोलते हैं मिस हो गई, छूट गई, और कैच कर लेते हैं नहीं हमने पकड़ ली, तो हिट भी बोल सकते हैं, मारना या फिर सब आ, मारते हैं ना, हिट करते हैं, और मिस हो गई बॉल और मैंने तो हिट कर दी बॉल को, तो इस तरीके से इनका यूज़ होता है ऑपोजिट वर्ड्स का। फिर मैं मिक्स है, फिर है मिक्स यानी मिश्रण मिला हुआ जो होता है, और सेपरेट होता है ना अलग या जुदा, यानी अलग अलग होता है सेपरेट, एक होता है मिक्स। मॉडरेट का मतलब होता है मध्यम या फिर कम। एक्सट्रीम का मतलब होता है बहुत या अतिशय, एक्सट्रीम ज़्यादा या बहुत होता है। मॉडरेट का मतलब कम या मध्यम। मॉडर्न हो गया, मॉडर्न का एंशियंट होता है, और ओल्ड का ओल्ड भी कह सकते हैं पुराना, ठीक है। मॉइस्ट का मतलब होता है नम या गीलापन होता है। ड्राई का मतलब हो गया सूखा या फिर शुष्क जो होता है, तो मॉइस्ट होगा जो नम हो या फिर थोड़ा गीलापन होगा जिसमें, और ड्राई का मतलब सूखा। मोनार्की मतलब होता है एकतंत्र या राजा वाला जो शासक शासन होता है ना उसको, और रिपब्लिक जो होता है लोकतंत्र या गणतंत्र, तो एकतंत्र हो गया, दूसरी तरफ लोकतंत्र या गणतंत्र हो गया, तो मोनार्की का रिपब्लिक हो गया। मून का हो गया सन, चांद का सूरज। मोर का मतलब ज़्यादा और लेस का मतलब कम, तो मोर का लेस। मॉर्निंग और इवनिंग यानी मॉर्निंग मतलब सुबह, इवनिंग मतलब शाम। मोस्ट का मतलब अधिकतम, लीस्ट का मतलब न्यूनतम यानी सबसे कम, मोस्ट और लीस्ट। फिर है माउंटेन का मतलब पर्वत और खाई हो गया वैली। मूव का मतलब हटाना या चलना भी होता है। स्टे का मतलब रुकना या रहना। मच मतलब ज़्यादा और लिटिल मतलब कम या थोड़ा। तो इस तरीके से काफ़ी सारे यहाँ पर अपोजिट वर्ड्स हैं, आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। वर्ड्स के मीन दिए गए हैं हिंदी के, तो उनको भी आप समझ सकते हैं ताकि ये जो इंग्लिश के वर्ड्स हैं उनको समझना थोड़ा ईजी हो जाए। तो इस तरीके से आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं एक और नई एजुकेशन क्लास के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।